हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं sambar और idli की रेसिपी। आज हम idli बनाएंगे, इंस्टेंट idli बनेगी, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी, बिल्कुल रुई जैसी ये idli बनती है और जो sambar होगा वो भी बहुत टेस्टी बनता है। आज हम आपके साथ दोनों की रेसिपी इकट्ठी शेयर कर रहे हैं। Sambar के लिए हमने लिया है एक पीस छोटा लौकी का कट कर लिया है, थोड़ा सा कद्दू लिया है हमने, पेठा बोलते हैं, थोड़ी सी फ्रांस बीन, एक बैंगन, एक आलू और एक गाजर और हरी मिर्च। इन सब्जियों को कट कर लिया है। दो टमाटर लिए हैं और दो छोटे प्याज लिए हैं, उन्हें भी कट कर लिया है। सब्जियां आप अपनी पसंद से डाल सकते हैं, अगर कोई सब्जी नहीं है तो उसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अरहर की दाल ली है, अरहर की दाल की एक कटोरी ली है। इसे हम भिगो लेंगे, धो लेंगे पहले, धोकर थोड़ी देर के लिए भीगने के लिए रख देंगे। अगर टाइम नहीं है तो आप डायरेक्टली इसी तरह यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए दाल को मैंने इस तरह धो लिया है और इसे अब हम कुकर में डाल देंगे। इसका पानी आपने बिल्कुल अच्छी तरह साफ़ कर लेना है, अच्छी तरह दाल साफ़ होनी चाहिए। अब दाल को हम कुकर में डाल देंगे। जितनी हमारी दाल है उससे चार गुना ज़्यादा पानी डाल देंगे इसके अंदर। एक कटोरी दाल की है तो चार कटोरी इसके अंदर पानी की डाल देंगे। और इसके अंदर हम नमक डालेंगे पहले। एक चम्मच मैंने यहाँ पे नमक का डाल दिया है, आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी का डालेंगे। और इस दाल को अब हमने बॉईल कर लेना है। दो विसल लगवा लेनी है, दो से तीन विसल आप लगवा सकते हैं। तब तक इसका तड़का रेडी करते हैं। तड़का बनाने के लिए मैंने कढ़ाई इस तरह गर्म होने के लिए रख दी है। अब जब कढ़ाई अच्छी तरह गर्म हो जाए तब इसमें आप ऑयल डाल दीजिए। दो चम्मच के करीब बड़े वाले ऑयल डाल देंगे। यहाँ पे आप मस्टर्ड ऑयल ले सकते हैं, रिफाइंड ले सकते हैं, घी ले सकते हैं, जो आपको पसंद है, जो आप यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच हम जीरा डालेंगे, एक चम्मच इसके अंदर राई डाल देंगे यानी कि मस्टर्ड सीड्स, और दो से तीन आप इसके अंदर साबुत लाल मिर्च डाल दीजिए। इन सभी को आप अच्छी तरह भून लीजिए। जब ये थोड़े से भून जाएं तब इसके अंदर डालेंगे हम कटे हुए प्याज। इन्हें भी हमने लाइट पिंक होने तक भून लेना है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। जब लाइट सा कलर आ जाएगा इसमें तब तक हम इसे सौटे कर लेंगे अच्छी तरह। अब ये थोड़े से भुन गए हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर कटे हुए, जो हमने दो पीस काट के रखे हुए थे, इन्हें इसके अंदर डालकर भून लेंगे थोड़ा सा। अब इसे जब हम भून रहे हैं तब इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि ये जल्दी से गल जाएं, और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अभी आप थोड़े से इसके अंदर जैसे मसाले डालते हैं, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे आधा चम्मच के करीब। वैसे हमने दाल बॉईल करने में भी डाली है, थोड़ी सी हम लाल मिर्ची डाल रहे हैं। लाल मिर्ची ये मेरे पास देगी लाल मिर्च है, इसमें ये सिर्फ मैंने कलर के लिए डाली है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच sambar मसाला। ये मेरे पास sambar मसाला है, ये रेडीमेड मिलता है मार्केट में। दो चम्मच हमने इसके अंदर डाल लिए हैं। अब इसे हम इन सभी के साथ भून लेते हैं अच्छी तरह, एक मिनट भून लेंगे।
अब देखिए मसाले के साथ मैंने आलू डाल दिए हैं। एक आलू कटा हुआ था वो मैंने पहले डाल दिया है, क्योंकि ये जो हार्ड वाली चीज़ें हैं थोड़ी सी वो हम पहले डालेंगे। एक आलू और एक टुकड़ा मैंने घिया का और छोटा सा टुकड़ा मैंने कद्दू का लिया था, कद्दू यानी कि पेठा, छोटे छोटे टुकड़े लिए थे, उनको मैंने कट कर लिया था, वो भी इसके अंदर डाल देते हैं। क्योंकि काफ़ी सारी सब्जियां डाल रहे हैं तो हम थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डालेंगे। अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर इनको पकाएंगे। इनको हमने थोड़ा सा मैश करना है। इनके जो पीसेस हैं वो sambar में अच्छे नहीं लगते, इनको हमने मैश करना होता है। पहले हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे ताकि ये थोड़ी सब्जियां सॉफ्ट हो जाएं। अब जब ये सब्जियां पक रही हैं, इसके अंदर मैं गाजर डाल रही हूँ एक, और थोड़ी सी मैंने तीन से चार बीन ली थी वो काट के डाल दी है, और हरी मिर्च डाल दी है। इन्हें भी इनके साथ पका लेंगे क्योंकि गाजर को पकने में भी सेम आलू के जितना ही टाइम लगेगा, और इसे इसके साथ ही पकाएंगे। अब हम इसे ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए ताकि ये सब्जियां सारी सॉफ्ट हो जाएं। ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर। अब देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं सब्जियों को पकते हुए, सब्जियां हमारी सॉफ्ट हो गई हैं। हम इन्हें थोड़ा सा मैश कर लेंगे। मैशर से मैश कर लीजिए या आप कड़छी से मैश कर लीजिए। इनको हमने मैश कर लेना है सब्जियों को। और जो हमने बैंगन रखे थे वो थोड़े सॉफ्ट होते हैं, वो बाद में डालेंगे। और इन्हें पहले हमने अच्छी तरह थोड़ा सा तोड़ लेना है। जब ये सब्जियाँ थोड़ी टूट जाएँ तो इसके अंदर हम बैंगन डाल देते हैं। अगर बैंगन नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं। जितनी सब्जियाँ आपके पास अवेलेबल हैं उतना आप यूज़ कर सकते हैं। इन्हें भी इसके साथ डालकर अब पका लेंगे ढककर चार से पाँच मिनट और इन सब्जियों को हमने बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। जब तक हमारी सब्जियां सॉफ्ट हो रही हैं तब तक idli का बैटर बना लेते हैं। हमने यहाँ पे सूजी ली है, मैंने दो कप सूजी ली है यहाँ पे, तकरीबन ये 400 ग्राम के करीब सूजी है। यहाँ पे एक कप हमने दही लिया है। दो कप सूजी में एक कप दही डाल देंगे। और ये जो मेरा घर का जमा हुआ दही है, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है। यहाँ पे हमने एक कप पानी भी ले लिया है। पानी हम डालेंगे थोड़ा सा और इसे मिक्स कर लेंगे। इसी तरह हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसके अंदर मिक्स करना है इसे, और थोड़ा सा थिक बैटर बनाकर रख देना है। जब हमारी सूजी फूल जाएगी उसके बाद हम चेक करेंगे हमें हमारा पानी और कितना लगेगा। अभी हम इसे अच्छी तरह घोल लेंगे। बिल्कुल लम्प्स फ्री करना है। दही की गुठलियाँ भी इसमें बिल्कुल दिखनी नहीं चाहिए। आप इसे दो से तीन मिनट अच्छी तरह फेंट लें और इसकी गुठलियाँ बिल्कुल ख़त्म कर लें। अब मैं इसे विस्कर से फेंट रही हूँ ताकि ताकि जो इसमें गुठलियाँ वगैरह हैं वो सारी ख़त्म हो जाएं। विस्कर से बहुत जल्दी फिट जाता है। आपने इसका थोड़ा सा थिक बैटर बनाकर रख देना है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे जब तक हमारा sambar भी पक जाएगा। उसके बाद हम इसकी इडलियाँ बनाएंगे। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ घोल हमारा बन गया है। अब इसे इसे हम ढक कर रख देते हैं दस से पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद फिर हम इसको चेक करेंगे।
अब इधर आप देख सकते हैं सब्जियाँ भी हमारी पक चुकी हैं, काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं सब्जियाँ। अब हम इन्हें अच्छी तरह मैश कर लेंगे, सब्जियों को हमने तोड़ लेना है अच्छी तरह। अब देखिए सब्जियाँ हमारी अच्छी तरह मैश हो चुकी हैं। थोड़ा और बारीक करना है तो बारीक कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन्हें और हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह। जब हमारी सब्जियाँ अच्छी तरह मैश हो जाएंगी तब इसमें हम दाल डालेंगे। ये उबली हुई दाल मैंने खोल लिया है ढक्कन इसका। अब इसके अंदर हम दाल को डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसे हमने बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। दाल हमारी हंड्रेड परसेंट पक चुकी है। अब इसके अंदर हम मिक्स करेंगे, थोड़ी देर इसके अंदर पकेगी तो दाल बिल्कुल घुल जाएगी। दाल sambar के अंदर बिल्कुल दिखती नहीं है। अब हम इसे इस तरह मैशर से मिक्स कर लेंगे। अब सब्जियां हमने सारी मैश कर ली हैं, दाल को भी हमने मैश किया है। अब इसके अंदर हमने इमली का पानी डालना है। मैंने थोड़ी सी इमली भिगो कर रख दी थी, उसे अच्छी तरह मिक्स किया और उसकी, उसका जो पल्प है वो निकाल लिया। अब आधी कटोरी के करीब ये पल्प हमने इसके अंदर डाल दिया है। ये जो इमली का पल्प है आपने सब्जियां मैश करने के बाद डालना है, क्योंकि खट्टे की वजह से सब्जियां फिर पकती नहीं हैं। अब इसमें हम एक लीटर के करीब पानी डाल देंगे। पूरा एक लीटर पानी यहाँ पे लग जाएगा। अब इसे हमने ढककर पकाना है पाँच से छः मिनट अच्छी तरह, और जब ये अच्छी तरह पक जाएगा फिर हम आपको दिखाएंगे। जब हम sambar को पका रहे हैं तो अब हम इसके अंदर एक टुकड़ा गुड़ का डाल देते हैं। गुड़ और इमली का जो टेक्सचर है, टेस्ट है, वो बहुत अच्छा आता है। आपने एक चम्मच चीनी या फिर एक टुकड़ा गुड़ का इसके अंदर डाल देना है। और अब हम इसे देखिए ये पकना शुरू हो गया है। अब हमने इसे ढक देना है। ढक कर अब इसे पकने देंगे, उसके बाद फिर चेक करेंगे। अब लीजिए sambar हमारा बहुत अच्छी तरह दस मिनट तक मैंने इसे पका लिया है। आप देखिए पूरा तड़का ऊपर आ गया है और sambar अच्छी तरह पक चुका है। बहुत ही डिलीशियस ये बनकर रेडी हुआ है। और सब्जियां अगर आपको बिल्कुल भी दिखनी नहीं चाहिए तो आप इसे मैश कर दीजिए, लेकिन मुझे थोड़ी सी खड़ी पसंद है तो यहाँ पे थोड़ा धनिया डाल देते हैं और sambar हमारा अब बिल्कुल रेडी है। अब इसे अगर तो आप थोड़ा और पकाना चाहते हैं तो पका लीजिए, लेकिन sambar थोड़ा लिक्विड फॉर्म में ही अच्छा लगता है। अब हम idli बनाएंगे। idli के लिए सबसे पहले हम तड़का रेडी करते हैं। यहाँ पे एक चम्मच हम पहले ऑयल का गर्म कर लेते हैं। इसके अंदर हमने थोड़ी सी राई डाल देनी है। राई को क्रैकल कर लेंगे और इसके अंदर हम करी लीव्स डाल देंगे। अगर करी लीव्स नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, आप यहाँ पे धनिया का यूज़ भी कर सकते हैं। करी लीव्स भी थोड़े पक चुके हैं। अब देखिए idli के अंदर जो बैटर हमने बनाया था उसके अंदर इसको हमने डाल दिया है तड़के को। अब इसके अंदर हमने थोड़ा सा नमक डाला है। नमक डालकर अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स किया है। अब आप देखिए ये इस तरह की थिकनेस हमारे बैटर की होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने एक पाउच इनो का लिया है, इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे। एक पाउच पूरा इसके अंदर दो कप के अंदर चला जाएगा। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करते हैं। आपने इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो इतनी ही रखनी है, इससे ज़्यादा पतला आपने घोल नहीं बनाना है।
अब घोल हमारा बन चुका है। अब हमने idli स्टैंड के अंदर इडलियाँ डालनी है। ये जो idli का स्टैंड है, इसके अंदर मैंने सभी में ऑयल लगा लिया है। तो पूरे जो हमारे idli के होल्स हैं, उनमें आपने ऑयल ज़रूर लगाना है। और यहाँ पे हम idli का जो बैटर है, होल्स के अंदर डालते हैं और बैटर आपने फुल नहीं डालना है, थोड़ा सा कम डालना है, क्योंकि idli फूलती है तो बाहर आ जाएगी, नहीं तो आपने थोड़ा सा कम घोल डालना है इनके अंदर। सभी स्टैंड को हम इसी तरह भर लेते हैं और यहाँ पे जो मेरी इडलियाँ बनती हैं, तकरीबन 24 इडलियाँ यहाँ पे मेरी बन जाएंगी दो कप से। ये मेरे पास छः स्टैंड हैं और चार चार idli हर एक स्टैंड में लग जाती है। तो ये देखिए मैंने सारे स्टैंड भर लिए हैं। अब हम इन्हें स्टैंड को फिक्स कर लेंगे। फिक्स करके अब हम इसे कुकर में रखेंगे। अब idli के ऊपर idli नहीं आनी चाहिए जब आपने स्टैंड को फिक्स करना है। idli के ऑपोजिट थोड़ी सी दूसरी साइड में घुमा कर रखना है और इसे इसके ऊपर लगा देना है। इसी तरह आपने पूरे स्टैंड को बंद करना है। अब स्टैंड को हमने अच्छी तरह बंद कर देना है। बंद करके हम इसे स्टीम कुकर में रखेंगे, idli कुकर में रख देंगे 10 से 12 मिनट के लिए। 10 से 12 मिनट में ये हमारी idli स्टीम हो जाएंगी। यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास पानी का डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी गर्म हो गया है, बॉयल आ गया है। अब इसके अंदर idli रखते हैं और इसे ढक्कन लगाकर 10 से 12 मिनट के लिए पका लेंगे। अब जब तक हमारी idli पक रही है तब एक चम्मच हमने यहाँ पे तड़के के पैन में डाला है ऑयल का। यहाँ पे एक चम्मच मैंने sambar पाउडर का डाला है और इसे थोड़ा सा भून लेंगे और इसके साथ थोड़े से करी लीव्स डालेंगे, यानी कि कड़ी पत्ता डालेंगे। इसे भी हम थोड़ा सा इसके अंदर भून लेते हैं। इसको थोड़ा सा भूनने के बाद अच्छा सा जब इसमें आपको खुशबू आ जाए तब आपने इसे sambar के अंदर डाल देना है। ये ऊपर से तड़का हो जाएगा और sambar का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। अब लीजिए idli को पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं। idli हमारी फूल कर काफ़ी अच्छी रेडी हुई है। एक टूथपिक लेते हैं और इसके अंदर डाल के देखते हैं, बिल्कुल क्लीन आ रही है। इसका मतलब idli हमारी पक चुकी हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं, गैस को बंद करके दो मिनट के लिए इसे ढक देंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं। अब हमने इसको स्टैंड को बाहर निकालना है। बाहर निकाल कर इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। हमने पूरी प्लेट्स को इस तरह खोल के ठंडा कर लिया है। अब इसके अंदर से हमने इडलीज निकालनी है। सभी को हमने पहले ठंडा कर लेना है, उसके बाद इडलीज निकलेंगी इसकी। अब एक एक idli को हम इस तरह निकाल लेंगे। आप चम्मच लीजिए, पहले थोड़ी सी इसकी एजिस हटा दीजिए। थोड़ी थोड़ी एजिस हटाएंगे और चम्मच को नीचे से घुमाकर इसके idli को निकाल लेंगे। सेम इसी प्रोसेस से हमने सारी इडलियाँ निकाल लेनी है। बहुत ही सॉफ्ट है ये, बिल्कुल ऐसे लग रहा है कॉटन होती है जैसे। ये देखिए पीछे से आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ मैं, कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है ये हमारी इडलियाँ। इसी तरह हमने चम्मच की हेल्प से या फिर नाइफ़ की हेल्प से सारी इडलियाँ बाहर निकाल लेनी है और बहुत ईजिली निकल जाती हैं। ये बिल्कुल चिपकती नहीं है नीचे स्टैंड के। ये देखिए अगर पक चुकी हैं तो बिल्कुल ईजिली निकल जाती हैं।
अब लीजिए, सारी idli हमारी रेडी हो गई हैं। sambar भी हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। मैंने सभी स्टेप आपको बिल्कुल अच्छी तरह बताए हैं क्लियरली, और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्वालिटी का ये sambar बना है और idli भी हमारी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर रेडी हुई हैं। मैंने यहाँ पे इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और बहुत ही यमी ये हमारी डिलीशियस idli बनकर रेडी हुई हैं विद sambar. अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे हम किसी नई वीडियो के साथ मिलते हैं और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं एक idli आपको तोड़कर दिखा देती हूँ पहले। ये देखिए, ये idli का टेक्सचर देख सकते हैं आप, कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल अंदर से कॉटन जैसी स्पॉन्जी idli बनकर तैयार हुई हैं।